हेलो बच्चों, मैं doctor Naval Bharti. Cucurbitaceous vegetable crops हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें हम लोगों ने तीन क्रॉप को डिटेल में डिस्कस कर लिया है, कुकुम्बर, मस्कमेलन और वाटरमेलन। आज हम लोग नेक्स्ट क्रॉप को डिस्कस करेंगे, पंपकिन। पंपकिन की कल्टीवेशन प्रैक्टिस को। पंपकिन मतलब कद्दू या कहीं कहीं जिसे कोहड़ा भी बोला जाता है, इसको हम इसके कल्टीवेशन प्रैक्टिस को डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट वेजिटेबल है जिसका बहुत ही जो है ब्रॉड लेवल पर हमारे यहाँ कंजप्शन किया जाता है। चलिए थोड़ा पहले इसका टेक्सोनॉमिक डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं। बॉटनिकली पंपकिन को कहा जाता है कुकुरबिटा मॉस्काटा। कुकुरबिटा मॉस्काटा फैमिली है इसकी कुकुरबिटेसी। क्रोमोसोम नंबर है forty, two N two X forty, यानी डिप्लॉइड ये है, और इसका बेसिक सेट ऑफ क्रोमोसोम जो है वो है ट्वेंटी। ओरिजिन है इसकी कोलंबिया। कोलंबिया जो है या साउथ अमेरिका जो है इसका सेंटर ऑफ ओरिजिन है, South America. Introduction point of view से अगर देखें, इसमें जो इस इसके लिए इसमें जो इम्पोर्टेंस है इसकी, ये यूज़ है इसका, तो वो है पंपकिन को हम लोग कई नाम से जानते हैं, जैसे कि काशी फल भी बोलते हैं इसको, सीता फल भी बोलते हैं, हलवा कद्दू या लाल कद्दू, मतलब रीजनल लेवल पर भी इसके बहुत से अलग अलग से नाम हैं। पंपकिन एक्चुअली ये जो ये है, ये वर्ड है पंपकिन, ये एक फ्रेंच वर्ड से ओरिजिनेट हुआ है। फ्रेंच वर्ड जो है पॉम्पियन, पॉम्पियन्स जो है फ्रेंच वर्ड है जिससे पंपकिन वर्ड जो है वो ओरिजिनेट हुआ है। तो पॉम्पियन या पंपकिन का जो मतलब है वो मतलब है कुक्ड बाय the सन, है ना। मतलब पॉम्पियन का अर्थ ही होता है या पंपकिन का अर्थ होता है कुक्ड बाय the सन, यानी धूप में पका हुआ। तो यहाँ पर इसका जो है पंपकिन, इसको इसीलिए कहा जाता है कि इसे तब खाया जाता है जब ये पक जाता है, पूरी तरह से राइप हो जाए या धूप में पका हुआ। क्यों क्योंकि जो आपने देखा होगा कि हमारे यहाँ जो है पका हुआ कद्दू भी जो है बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। और तो इसको शुरुआत में जो है जब पूरी तरह से ये पौधे पर ही राइप हो जाता है, यानी धूप में ही, सनलाइट में ही ये पूरी तरह से राइप हो जाता है, पक जाता है, तभी इसको खाया जाता था। तो उसी उसी को उसी बेस पर ही इसका नाम रख दिया गया पॉम्पियन, जो कि बाद में पंपकिन बना। ये इसका कल्टीवेशन बहुत सी कंट्रीज़ में होता है, मतलब कंट्रीज़ क्या पूरे जो अर्थ में, जो हमारी अर्थ पर जो भी ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल रीजन है, जैसे कि साउथ अमेरिका हो गया है ना, या साउथ अफ्रीका हो गया, नॉर्थ अमेरिका हो गया, या एशिया वाला जो रीजन है, अफ्रीका हमने बोला ही, तो इन सभी मतलब एक ब्रॉड लेवल पे देखिए तो हर कंट्रीज़ में लगभग ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल कंट्रीज़ में इसका कल्टीवेशन किया जाता है। इंडिया में अगर बात करें तो हमारे स्टेट में लगभग हर राज्य में पंपकिन का प्रोडक्शन किया जाता है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो किया जाता है वो है उड़ीसा, आसाम, राजस्थान और पंजाब में।
पंपकिन जब फ्रूट होता है, पंपकिन ये भी कुकुरबिटेशियस है, दूसरे कुकुरबिटेशियस वेजिटेबल की तरह या फ्रूट की तरह इसमें ये भी लो इन एनर्जी और कोलेस्ट्रॉल में जो है कम होता है और ये इम्पॉर्टेंट सोर्स होता है बीटा कैरोटीन का, क्योंकि आप देखें वो कद्दू जो है जो अंदर से उसका जो फ्लैश होता है वो थोड़ा येलोइश कलर में होता है और जब वो पूरी तरह से पक जाता है या राइप हो जाता है तब तो और भी ज़्यादा येलो हो जाता है। तो वो जो येलो कलर है वो बिकॉज ऑफ बीटा कैरोटीन है। एक चीज़ यहाँ पर ध्यान रखिएगा आप लोग, जितनी भी कुकुरबिटेशियस क्रॉप पढ़ रहे हैं उसमें सभी में जिसमें येलो कलर या रेड कलर या जो भी कलर्स की बात होती है वो किस वजह से होती है वो आप लोग हमेशा बिल्कुल याद रखिएगा। जैसे हम लोगों ने मस्क मिलन में पढ़ा था कि वो भी yellow colour because of carotene होता है, उसी तरह कद्दू में भी ये जो है खरबूजे की तरह कद्दू में भी जो है बीटा कैरोटीन की येलोइश जो है बीटा कैरोटीन की वजह से होता है। तरबूज में हम लोगों ने पढ़ा कि जो रेड फ्लैश है वो बिकॉज ऑफ लाइकोपीन है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को याद रखनी है। टेंडर लीव्स यानी इसकी जो पत्तियां होती हैं या शूट्स होती हैं ये ये भी बहुत सारी न्यूट्रिएंट्स का सोर्स होती हैं, इनमें भी कैरोटीन पाया जाता है। मिनरल कैल्शियम, मिनरल के तौर पे तौर पे इसमें कैल्शियम, आयरन और जिंक पाया जाता है। और ये पंपकिन को जो है ग्रो किया जाता है इसके मैच्योर और इमेच्योर दोनों तरह के फलों के लिए, यानी इसे कच्चा भी मतलब इमेच्योर भी हार्वेस्ट करके खाते हैं और मैच्योर यानी पका हुआ कद्दू भी जो है वो भी पसंद किया जाता है, तो उस उसको भी पका करके खाया जाता है। तो इसे as a vegetable, as a stewed यानी थोड़ा सा भुजा हुआ या बेक्ड सिका हुआ और या उबाल करके बॉइल्ड, मतलब हर तरह से इसको जो है खाते हैं। अलग अलग जगहों पे अलग अलग तरह से इसको कंज्यूम किया जाता है। वैरायटी इसकी जो पॉपुलर है, जो वैरायटीज़ जो रिलीज की गई है पब्लिक सेक्टर इंस्टीट्यूट्स में, तो वो है जैसे पंजाब सम्राट, पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से रिलीज वैरायटी है, बहुत ही पॉपुलर वैरायटी है पंजाब वाले रीजन में, पंजाब में जहाँ इसका कल्टीवेशन किया जाता है। उसके अलावा पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से जो और हाइब्रिड वैरायटी भी रिलीज़ की गई है, जैसे Punjab pumpkin hybrid one, P P H one hybrid, और उसी तरह पंजाब पंपकिन हाइब्रिड टू यानी पी पी एच टू हाइब्रिड। ये भी दो, ये तीनों ही वैरायटी जो है पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से रिलीज्ड है। उसके बाद आई आर आई से रिलीज वैरायटी है पूसा हाइब्रिड वन, दूसरी है पूसा विश्वास, तीसरी है पूसा विकास। उसके बाद है आई आई एच आर बेंगलोर, वहाँ से जो वैरायटी रिलीज्ड है वो है अर्का चंदन। तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से रिलीज वैरायटी है कोयम्बटूर वन, कोयम्बटूर टू। उसके बाद और भी जो म्यूटेशन से रिलीज वैरायटी है सी एम फोर्टीन और अम्बलीट। तो ये सब जो है पॉपुलर कमर्शियल वैरायटीज़ हैं पंपकिन की, कद्दू की, जो कि कमर्शियल लेवल पर जो है कल्टीवेशन में, जिनका कल्टीवेशन किया जा रहा है। अब इस सॉइल क्लाइमेटिक कंडीशन पम्पकिन को कैसी चाहिए, तो पम्पकिन भी क्योंकि ये कुकुरबिटेशियस वेजिटेबल क्रॉप है, ये भी वार्म सीजन की जो है क्रॉप है, तो ये अच्छे से मतलब काफ़ी हद तक ये हाई टेम्परेचर को ये टॉलरेट कर सकती है, बर्दाश्त कर सकता है पम्पकिन, और इसीलिए पूरे सब ट्रॉपिकल और ट्रॉपिकल रीजन में पम्पकिन का कल्टीवेशन किया जाता है। फिर भी ऑप्टिमम टेम्परेचर जो इसको चाहिए इसकी ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए वो 25 टू 30 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास का टेम्परेचर होना चाहिए। और सीड जर्मिनेशन के लिए जो टेम्परेचर चाहिए वो 20 टू 25 डिग्री सेंटीग्रेड और 7 से 8 दिन में सीड जो है वो जर्मिनेट कर जाता है। अगर सी, सीड जर्मिनेशन के दौरान टेम्परेचर बहुत लो हुआ, यानी 15 डिग्री सेंटीग्रेड से भी लो हुआ, तो सीड जर्मिनेशन बहुत ही इरेटिक होगा। इरेटिक मतलब इरेगुलर होगा, यानी कुछ बीज जमेंगे कुछ नहीं होंगे, मतलब जो है इरेगुलर या अनइवन जो है जर्मिनेशन होगा, एक साथ बीज जर्मिनेट नहीं करेंगे। और अगर बहुत हाई टेम्परेचर हुआ, जैसे 38 डिग्री सेंटीग्रेड के एबव हुआ, तो बीज जर्मिनेट तो करेगा पर उसकी ग्रोथ नहीं होगी प्लांट की। तो ये सारी चीज़ें हैं इसके क्लाइमेटिक रिक्वायरमेंट को लेके टेम्परेचर के सेंस में। लेकिन इस जो है वार्म डेज यानी हाई टेम्परेचर को ये टॉलरेट कर लेता है, और नॉर्मल जो है वार्म डेज मतलब दिन में तेज़ धूप और कूल नाइट जो है इसके लिए सूटेबल है। लॉन्ग और हॉट डेज बहुत ज़्यादा मतलब 38 डिग्री से अबव जो टेम्परेचर है वो इसके लिए जो है पौधा तो टॉलरेट कर लेगा, लेकिन मेल फ्लावर का प्रोडक्शन ज़्यादा होगा। ये हम लोग जानते ही हैं कि मेल फ्लावर के जितनी भी कुकुरबिटेशियस वेजिटेबल हैं तो उसमें लॉन्ग डे और हॉट डेज जो है मेल फ्लावर प्रोडक्शन को प्रमोट करते हैं। तो इसीलिए पौधे को जो है लॉन्ग डेज और टेम्परेचर जो है वो बहुत ही ज़्यादा हॉट नहीं होना चाहिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा फीमेल फ्लावर का प्रोडक्शन हो। और कुकुरबिटेशियस एक मोनोशियस पौधा है, यानी एक ही पौधे में दो तरह के फ्लावर आते हैं, मेल और फीमेल फ्लावर। तो अगर ज़्यादा गर्मी होगी तो मेल फ्लावर का प्रोडक्शन ज़्यादा आएगा और फीमेल फ्लावर का प्रोडक्शन कम होगा। उसके बाद है सॉइल कंडीशन जो इसको चाहिए, तो सॉइल जो चाहिए वो डीप होनी चाहिए, वेल ड्रेन्ड हो, मतलब जल भराव की समस्या ना हो, फर्टाइल हो, सैंडी लोम हो या लोमी टेक्सचर की हो, लोमी सैंड टेक्सचर की हो, और जो यही सॉइल जो है पम्पकिन के कल्टीवेशन के लिए सूटेबल है। सॉइल के पीएच की अगर बात की जाए तो पीएच रेंज इसका सिक्स टू सेवन के बीच में जो है वो आइडियल माना जाता है। सोइंग टाइम, पम्पकिन को भी बीज के ही माध्यम से बोया जाता है, तो इसके बीज को जो बोने का जो टाइम है वो अलग अलग रीजन में अलग अलग है। इसको अगर नॉर्थ इंडिया में देखा जाए तो हम लोग इसको समर और रेनी सीजन क्रॉप की दो फसल लेते हैं, समर्स में भी लेते हैं और रेनी सीजन में भी लेते हैं। तो जो समर क्रॉप होती है उसको हम फेब्रुअरी एंड में हम बोते हैं समर में, तो फरवरी मार्च में देखा जाए तो जिस समय वेजिटेटिव ग्रोथ होती है तो पौधा बहुत आसानी से लो टेम्परेचर में ग्रो करता है और जो है फीमेल फ्लावर का प्रोडक्शन अच्छे से होता है, है ना। तो जो नॉर्थ इंडिया में हम इसको समर क्रॉप में जब हमें समर की फसल लेनी है तो हम फरवरी के अंत में बीज की बुआई करेंगे, और अगर हमें बरसात की फसल लेनी है तो हम जून जुलाई में इसकी बुआई करेंगे। साउथ इंडिया में जो है इसकी सोइंग जो है जनवरी से लेके मार्च तक किया जाता है और फिर सितंबर से लेके दिसंबर तक, यानी ईयर राउंड लगभग देखा जाए तो हम लोग इसकी सोइंग साउथ इंडिया में करते हैं। Mid hills of North India, मतलब जो नॉर्थ इंडिया का मिड हिल वाला रीजन है, मिड हिल मतलब जैसे उत्तराखंड हो गया या हिमाचल वाला रीजन हो गया, या जो थोड़े से जो हमारे यहाँ जो, जो वो स्टेट भारत के जो थोड़ा पहाड़ी इलाकों के संपर्क में है, वहाँ पर इसका जो कल्टीवेशन पहाड़ों पे किया जाता है वो अप्रैल टू मई, क्योंकि वहाँ पर फरवरी मार्च तक बहुत ज़्यादा लो टेम्परेचर होता है और हम लोगों ने देखा कि बहुत लो टेम्परेचर में सीड जर्मिनेशन जो है पॉसिबल नहीं होता, और होता भी है तो इरेटिक होता है। तो वहाँ पर अप्रैल मई से टेम्परेचर नॉर्मल होता है, यानी वार्म होना शुरू होता है, तो वहाँ पर अप्रैल मई में जो है प्लांटेशन करते हैं। जितनी भी कुकुरबिटेशियस वेजिटेबल क्रॉप आप देखेंगे तो आप देखेंगे सभी में लगभग सोइंग टाइम मैच करता है, है ना। तो ये कुछ चीज़ें जो कॉमन है ये सभी में आपको याद करना आसान है कि आपको एक जनरल आइडिया मिल रहा होगा, समझ में आ रहा होगा कि, कि कुकुरबिटेशियस वेजिटेबल्स को कैसी सॉइल और क्लाइमेटिक कंडीशन चाहिए। साथ ही इनका सोइंग जो मेथड है यानी बुआई का जो तरीका है वो भी लगभग लगभग सेम है। तो इस तरह से आ, हम लोगों ने शुरुआत में जब कुकुरबिटेशन का जनरल इंट्रोडक्शन पढ़ा था तभी हमने बताया था कि इनकी बहुत सारी चीज़ें जो है वो कॉमन है। स्पेसिंग की अगर बात की जाए कि बुआई में कितनी स्पेसिंग रखते हैं बीज बोने के लिए, तो देखिए इसको रेस्ड बेड पे बोते हैं, यानी रेक्टेंगुलर शेप की क्यारी बना के, यानी जो है एक से डेढ़ मीटर जो है जो है मतलब हाँ एक से डेढ़ मीटर चौड़ी और लंबी जितनी भी हो सके उतनी क्यारियाँ बना करके, और दो क्यारियों के बीच में जो है तीन से चार मीटर की जो है वो डिस्टेंस रखते हैं, मतलब बेड्स जो बनाते हैं वो तीन से चार मीटर की स्पेसिंग रखते हैं, और प्लांट टू प्लांट के बीच में जो स्पेसिंग रखेंगे वो point six to one metre के बीच में डिस्टेंस रखें, क्योंकि इसका पौधा बहुत ज़्यादा विग्रस होता है। तो तीन से पाँच मतलब three point three to four point five metre की स्पेसिंग जो है बेड्स के बीच में होना जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो क्योंकि पौधा बहुत ज़्यादा स्पेस में स्प्रेड करता है। और plant to plant distance one metre distance. Sowing is done on both side of the beds, जो भी आपने रेज्ड बेड बनाई है उसके दोनों किनारों पर जो है सोई सोइंग की जाती है, है ना। बेड्स की मार्जिन पर किया जाता है ताकि बेड्स के किनारे जो थोड़ी सी जो फरो बनी होती है उसमें सिंचाई करते हैं, तो इसलिए मार्जिन पर इसका सोइंग करते हैं। और जहाँ भी सोइंग करते हैं वहाँ पर तीन या चार सीड एक साथ डालेंगे, और जब बीज जर्मिनेट हो जाते हैं तो सिर्फ दो बीज, दो पौधों को रहने देते हैं, दो सीडलिंग को छोड़ करके बाकी दो, दो पौधों को रिमूव कर दिया जाता है, थिनिंग कर दिया जाता है जब पौधा दो से तीन पत्ती का हो तभी।
फिर उसके बाद है सीड रेट, जो कितनी रिक्वायरमेंट है इसकी एक हेक्टेयर में प्लांटेशन के लिए, तो डेढ़ से ढाई के जी बीज एक हेक्टेयर के लिए सफिशेंट है। ये डेढ़ से ढाई के बीच में वैरायटी टू वैरायटी वेरी करता है। अगर हाइब्रिड है तो डेढ़ के जी बीज ही सफिशेंट है, लेकिन अगर नॉन हाइब्रिड है तो ढाई के जी सीड पर हेक्टेयर तक इसकी जो है रिक्वायरमेंट रहती है। उसके बाद है मैन्योर फर्टिलाइज़र की अगर रिक्वायरमेंट देखें तो मैन्योर फर्टिलाइज़र में 15 टू 20 टन एफ वाई एम जो है वो तो फील्ड प्रिपरेशन के दौरान ही अप्लाई करना होता है, जब आप फील्ड प्रिपेयर कर रहे हैं या बेड प्रिपरेशन कर रहे हैं। और इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र अगर अप्लाई करना है तो 100 के जी नाइट्रोजन, 50 के जी फॉस्फोरस और पोटास की डोज जो है हम फील्ड प्रिपरेशन के दौरान ही अप्लाई करते हैं। तो इसमें से लेकिन फॉस्फोरस और पोटाश की तो फुल डोज कर देंगे, लेकिन नाइट्रोजन की जो है हाफ डोज नाइट्रोजन की अप्लाई करेंगे और बाकी की हाफ डोज को दो भागों में हम दो बार में मतलब अप्लाई करेंगे एक एक महीने के इंटरवल पर। मतलब एक बार बुआई के एक महीने बाद, फिर दोबारा जो है बुआई के, मतलब पहली पहली बार जो आपने अप्लाई किया, मतलब बुआई के एक महीने बाद और उसके फिर एक महीने बाद, तो इस तरह से तीन बार में जो है हम नाइट्रोजन को अप्लाई करेंगे, क्योंकि नाइट्रोजन हम लोग जानते हैं कि हाईली मोबाइल होता है सॉइल में, है ना, तो ये लीच डाउन हो जाता है हर बार इरिगेशन से, इसलिए हम लोग इसको स्प्लिट डोजेज में अप्लाई करते हैं। इरिगेशन की अगर बात की जाए तो पम्पकिन को बहुत ही कम इरिगेशन चाहिए एज़ कंपेयर टू दूसरी जो cucurbitaceous vegetables हैं उनके कंपैरिजन में। At the time of fruit maturity के टाइम पर जो है इरिगेशन जो है मतलब सॉइल में प्रॉपर मॉइस्चर जो है बन, बना रहना चाहिए जब फ्रूट मैच्योर हो रहा हो। और क्योंकि अगर मैच्योरिटी के टाइम पर जो है वाटर नहीं होगा, मतलब सॉइल में मॉइस्चर की कम, मॉइस्चर कम होगा, तो फ्रूट जो है ईजिली मैच्योर, मतलब मैच्योर होने के के साथ साथ ही वो तुरंत ही राइप भी हो जाएगा, मतलब पूरी तरह से साइज़ भी नहीं गेन करेगा और वो जो है राइप हो जाएगा। तो मैच्योरिटी के टाइम यानी फ्रूट डेवलपमेंट के टाइम पर प्रॉपर सॉइल में मॉइस्चर होना ज़रूरी है। तो इसीलिए मैच्योरिटी के समय फ्रीक्वेंट इरिगेशन करते हैं, जिससे पम्पकिन की शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है, मतलब वो जल्दी फिर पकता नहीं है, लंबे समय तक वो इमेच्योर मतलब इमेच्योर बना रहता है। सॉइल में अगर मॉइस्चर रिटेन करना है, यानी अगर सॉइल में मॉइस्चर जल्दी जल्दी एलिमिनेट हो जा रहा है, ख़त्म हो जा रहा है, तो मल्चिंग भी कर सकते हैं प्लास्टिक मल्च से, ताकि जो है मॉइस्चर कंजर्व रहे और वीड भी ग्रोथ। लेकिन मल्चिंग हम इनिशियल स्टेजेस में ही करते हैं, जब एक बार पौधा पूरा स्टेप स्प्रेड कर जाता है तो मल्चिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती है। वीड कंट्रोल की अगर बात की जाए तो वीडिंग वही है जैसे अन्य cucurbitaceous वेजिटेबल क्रॉप्स में कि इनिशियल स्टेज में जब पौधा छोटा होता है तो पौधों के बीच में जो जगह स्पेस रहती है तभी वीड ग्रो करता है और उसे अर्ली स्टेज में ही वीड को रिमूव कर देना बेहतर होता है। जब एक बार पौधा पूरी तरह स्प्रेड कर जाता है, कहीं भी पौधे के बीच में स्पेस नहीं रह जाती तो वीड बिल्कुल भी अपने आप ग्रो कर ही नहीं पाता। तो इनिशियल स्टेजेस में मैनुअल वीडिंग भी कर सकते हैं या केमिकल वीडिंग, जैसे कि राउंड अप, जैसे इस जो हर्बिसाइड है, ये कुकुरबिटेशियस जो वेजिटेबल क्रॉप है इस इनके लिए बहुत ही परफेक्ट ये हर्बिसाइड है। तो राउंड अप को जो है यूज़ किया जाता है। साथ ही बेंसुलाइड जो कि प्रीफर फोर ई के नाम से भी आती है, इसको भी जो है अप्लाई कर सकते हैं five to six K G per hectare की रेट से। तो ये सभी जो है मतलब सोइंग से पहले इनको अप्लाई करते हैं, तो ये सभी जो है वीड कंट्रोल में बहुत ही ज़्यादा जो है इफ़ेक्टिव हैं। हार्वेस्टिंग की अगर बात की जाए तो पम्पकिन को जो हार्वेस्टिंग टाइम है वो सोइंग से हम कैलकुलेट कर सकते हैं कि सोइंग डेट से hundred to one twenty days, यानी आफ्टर जो है फोर मंथ्स है ना, साढ़े तीन से चार महीने बाद जो है पम्पकिन जो है हार्वेस्टिंग के लिए रेडी हो जाता है, बीज बुआई से लेकर के। तो फ्रूट जो है, तो ये कैलकुलेटिव मेथड से भी हम जज कर सकते हैं और ये भी हम देखते हैं कि हमें किस टाइप का चाहिए। अगर हमें राइप मतलब पका हुआ चाहिए, मतलब मैच्योर फ्रूट चाहिए, तो हम जब तक जब येलो हो जाए पूरी तरह से ऑरेंज येलो तब हम हार्वेस्ट करते हैं, और अगर हमें इमेच्योर चाहिए तो वो जब ग्रीन कलर का हो हम तभी उसे हार्वेस्ट कर लेते हैं। तो मैच्योरिटी का जो साइन है वो है कि पम्पकिन का जो फ्रूट है वो ग्रीन से येलो में चेंज हो जाता है या ऑरेंज येलो में आ जाता है या स्ट्रॉ कलर में बदल जाता है, तब हम उसको हार्वेस्ट करते हैं अगर पका कद्दू चाहिए। लेकिन अगर इमेच्योर हार्वेस्ट करना है तो हम उसे ग्रीन स्टेज में ही उसे हम हार्वेस्ट कर लेते हैं। यील्ड की अगर बात की जाए तो यील्ड पम्पकिन की वेरी करती है वैरायटी टू वैरायटी, फिर भी 200 टू 250 क्विंटल पर हेक्टेयर यील्ड जो है इसमें मिलती है। और यील्ड बढ़ानी है तो फीमेल फ्लावर का प्रोडक्शन के लिए अगर हम लोग प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर जैसे इथेफोन का स्प्रे कर दें, जब पौधा दो से चार पत्ती का हो उसी समय इथेफोन का 200 ppm का सॉल्यूशन बना के या साइकोसील का 500 ppm का या बेंजोइक एसिड का जो है 25 ppm का जो है सॉल्यूशन बना के हम अगर पौधे पे छिड़काव कर दें तो शुरुआत से ही फीमेल फ्लावर का प्रोडक्शन शुरू हो जाता है और फ्रूट की यील्ड बढ़ जाती है। पोस्ट हार्वेस्ट हैंडलिंग यानी हार्वेस्टिंग के बाद इसको कैसे मैनेज करेंगे, तो हार्वेस्टिंग के बाद, हार्वेस्टिंग इसकी उसकी जस्ट हार्वेस्टिंग के बाद फ्रूट को थोड़ा सा क्योर करते हैं, यानी उसको थोड़ा शेड में रखते हैं ताकि उसमें जो भी हीट वगैरह हो वो मतलब उसकी कूलिंग करते हैं ताकि हीट वगैरह वो रिमूव हो जाए, है ना। और ट्वेंटी टू जो है twenty to thirty degree centigrade पर जो है इसको क्यूरिंग करते हैं और साथ ही साथ eighty five percent relative humidity तीन से चार दिन के लिए, ताकि किसी तरह का जो हार्वेस्टिंग के समय जो उसमें अगर कद्दू पर जो उसके पेडिसिल है उस पर जो घाव है वो भी पूरी तरह से भर जाए, अदरवाइज़ वहाँ पर इन्फेक्शन हो सकता है।
उसके बाद इनको जो है एक साथ जो है पैकिंग करके ट्रक्स में जो है ट्रांसपोर्ट किया जाता है। इनको भी अलग से इंडिविजुअल पैकिंग नहीं किया जाता, ऐसा नहीं किया जाता कि एक एक कद्दू को अलग अलग से पैक किया जाए। एक साथ ही इनको जो है गन, किसी बड़े गनी बैग्स बने बैग्स में या नायलॉन नेट के बैग में इनको पैक करके इनको ईजिली जो है ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। तो ये एक ऐसी वेजिटेबल है, कुकुरबिटेशियस वेजिटेबल है, जिसको रूम टेम्परेचर पर भी कई दिनों तक हम इसको स्टोर कर सकते हैं, है ना। और अगर कोल्ड स्टोर में देखें तो पाँच से दस महीने तक लगभग हम इसको ten to fifteen degree centigrade में, अगर कोल्ड स्टोर में दस से पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर मेंटेन करें तो पाँच से दस महीने तक हम लोग पम्पकिन को स्टोर कर सकते हैं और relative humidity fifty to seventy percent अगर बनी रहे तो। तो ये एक ऐसी वेजिटेबल है जिसकी शेल्फ लाइफ बहुत ज़्यादा जो है वो लंबी होती है। तो इसका कल्टीवेशन भी बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, बहुत ईजी है और दूसरी कुकुरबिटेशियस के जैसे ही है। तो मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को इसको समझने में कोई प्रॉब्लम होगी, बहुत ही ईजी है इसका कल्टीवेशन प्रैक्टिस भी, दूसरी कुकुरबिटेशियस वेजिटेबल से ही मिलता जुलता इसका कल्टीवेशन है। तो ये इसका पीडीएफ हम आप लोगों को सेंड कर दे रहे हैं और आप लोग इसको पढ़िएगा और नहीं समझ में आता है तो कोई भी क्वेश्चन हो इससे रिलेटेड, कोई डाउट हो तो वो आप लोग पूछ सकते हैं। Thank you.